हेलो वरीवन द्रेशमास टेस्टी फूड में आप सबका स्वागत है आज हम बनाने वाले हैं चीज पाउडर तो आज हम प्रोसेस चिस से चीज पाउडर बनाने वाले हैं जिसकी किमत मार्केट में बहुत ही जादा है तो यहाँ पर मैंने एक चीज क्यूब लिये है जो आपको 10 रुपे में या फिर 15 रुपे में मिल जाते हैं तो यहाँ पर मैं सिर्फ एक ही अमुल के चीज क्यूब की चीज पाउडर बना रही हूँ 100 ग्राम चीज पाउडर की प्राईज है 200 रुपे हर एक गाव में शहर में एचीज पाउडर मिलना थोड़ा सा नामंकिन ही है तो आप इसे घर पर आसानी से बना सकते हो तो इस तरह में चीज क्यूब लेना है फ्रेश हो तो अच्छे से ग्रेट होगा इस तरह से तो इसे हमें ग्रेट करना है जो भी cheese cube को melt करके उसकी powder बनाते है वो process wrong है आप इस process को follow किजे आपको 10 रुपे में मिल जाएगा और बाकी जो छोटे मोटे shop होते हैं वहाँ पर आपको 15 रुपे में मिल जाएगा इस cheese cube को इस तरह से grate करने के बाद इसे हमें फ्यान के नीचे या फर एसे ही खुले में सुखने के लिए रखना है तो मुझे करीब 3 दिन लगे है इसे दूप में नहीं रखना है या फिर कीचन में जो गर्म जगा होते हैं वहाँ पर भी इसे नहीं रखना है यहाँ पर मेरा एक cheese cube ग्रेट करके हुआ है तो इस तरह से इसे हमें spread करना है आप tissue paper baby रख सकते हो इसे या butter paper पर या किसी plate पर भी रख सकते हो आप यहाँ पर इसमें corn flour mix कर सकते हो लेकिन मैंने सुखने के बाद किया है देखिए इसे oil छूट रहा है अब इसके हमें powder बनानी है यह अच्छी तरह से सूख गया है तो यहाँ पर मैंने लिया है mixi का जार और इसमें मैंने डाली है corn flour half teaspoon नी मैंने यहाँ पर यूज किया है 1-4 TSP इसी कारण मैंने दो बार डाला है corn flour 1-4 TSP तनी लाल मिर्ज की powder डाली है यहाँ पर मैंने 1-4 TSP इतना salt डाला है और वने TSP इतनी मैंने हल्दी की powder डाली है और यहाँ पर मैंने 1-8 TSP इतना oregano डाला है oregano आप 1-4 TSP इतना भी डाल सकते हो टेस्ट के लिए और हाप TSP यहाँ पर मैंने डाली है PC हुई चीज और बाद में इसमें हम डालेंगे सूखा हो हमारा चीज और इसे मिक्से में हम अच्छे से पीस लेंगे इस चीज पावडर को आप पॉपकॉन में यूज कर सकते हो नाचो में यूज कर सकते हो या फिर आप इसको सैंडविच में भी आप इसे यूज कर सकते हो बहुत ही कम रुपे में यानि कि सिर्फ 10 रुपे में यहाँ पर हमारी चीज पाउडर बनकर रेडी है तो इस रेसिपी को आप जरूर ड्राइ कीजिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई